सबसे पहले हम एक डो तियार करेंगे तो इसके लिए हम एक कप ग्यंगू का आटा लेंगे और इसे चन्नी से चान लेंगे इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे और नमक को आटे में अच्छे से मिलाएंगे देशी घी डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम इसका एक डो तियार करेंगे हम आटा उसी तरीके से गूंदेंगे जिस तरीके से हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं आप गेहूं के आटे की जगे मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं डो हमारा तैयार है अब इसे हम 10 मिनिट के लिए ढग देंगे और आगे की तैयारी करेंगे तो गैस परने में फ्राइपेंड रखेंगे और उसमें देशी घी डालेंगे जब घी गरम हो जाएकर तब इसमें हम डाल देंगे प्याज तो प्याज को मैंने लंबाई में काटा है और इसे हम हलका सा भूनेंगे हम इसे जादा नहीं भूनेंगे बहुत ही हलका भूनना है अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च और शिमला मिर्च को भी मैंने लंबाई में काटा है इसे भी हम हलका ही भूनेंगे इसके बाद में काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे प्याज जो शिमला में शमारी भून चुकी है अब हम गैस को बंद कर देंगे इसके बाद जो हमने डो तयार किया था उसमें से थोड़ा सा माटा लेंगे और उसकी लोई बना लेंगे लोई को मच्चे से रोल करेंगे जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं उसी तरीके से हम इसकी रोटी बना लेंगे इस तरीके से इसी तरीके से हम दूसरी रोटी भी बनाएंगे दूसरी रोटी भी हमारी बन के तयार है अब गैस पे हम तवा रखेंगे और उसे गरम कर लेंगे और रोटी को डाल देंगे रोटी जब एक तरफ से सिख जाएगी तब उसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से हमें इसे बहुत ही अच्छे से से सेखना है इसी तरीके से हम दूसरी रोटी को भी सेख लेंगे एक तरफ से सिख चुकी है अब इसको हम पलट देंगे और इसे दूसरी साइट से हम अच्छे से सेखेंगे देखिए दूसरी साइट से भी हमारी रोटी अच्छे से सिख चुकी है इसके बाद हम एक बोल लेंगे और उसमें हम एक अंडे को फोल लेंगे अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लारमिश पाउडर और इसे अच्छी से फेंटेंगे फ्राई पेन को हम अच्छे से गरम कर लेंगे और उसमें हम हरका सा घी डालेंगे और घी को हम अच्छे से स्प्रेट कर लेंगे इसके बाद जो हमने अंडा फेट के रखा है उसे डाल देंगे और इसे अच्छे से चारों तरप से घुमा लीजिए ताकि ये अच्छे से स्प्रेट हो जाए अब इसके उपर हम रोटी रखेंगे जो हमने सेख के रखी है और इसे अच्छे से दबाएंगे थोड़ा सा इसके उपर घी डालेंगे और घी को अच्छे से फैला देंगे इससे अच्छे से दबाते हुए हम सेख लेंगे जब एक तरफ से सेख जाएका तरफ इसको पल्टेंगे और दूसी तरफ से भी हम सेख लेंगे जेम इसी तरीके से हम दूसरा भी तयार करेंगे अंडे को फोडेंगे और उसमें नमक को लादमिश पाउडर डालेंगे और उसे हम तबे के उपर डाल देंगे अब उसके उपर हम रोटी रखेंगे और उपर से हम घी लगाएंगे घी को हम अच्छे से फैला लेंगे ताकि घी अच्छे से हमारी रूटी में लग सके अब इसको हम दबाते हुए अच्छे से सेक लेंगे दीजिए दूसरा भी हमारा तयार है अब इसके उपर हम लगाएंगे टमेटो सॉस और इसको अच्छे से हम फैला देंगे इसके बाद हम इसके उपर रखेंगे जो प्याज और शिमना में शिमने भूल के रखी है फोड़ी सी इसके उपर पत्ता गोवी डाल दीजिए और थोड़ी सी प्याज डाल देंगे ओपर से हम थोड़ा सा इसमें टमेटो सॉस भी डालेंगे और चिली सॉस भी डालेंगे अब इसको हम फोल्ट कर देंगे इस तरीके से टूथपिक की सायता से इसको बंद कर देंगे अगर आपके पास toothpick नहीं है तो आप इसको foil paper से लपेट के बंद कर दीजिए foil paper से लपेटने पर भी ये खुलता नहीं है अब इसी तरीके से दूसरे को भी हम रोल करेंगे लीजे हमारे egg roll बनके तयार है और इसे मैंने गेहों के आटे से बनाया है आप भी एक बार गेहों के आटे से बना के देखिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते है पसंदा है तो इसे like share जरूर कीजिए और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले